हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं S B I P S U direct plan growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें S B I P S U direct plan growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एस आई पी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। S B I P S U direct plan growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि सेलेक्ट्रिकल या फिर थीमेटिक कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो रिटर्न है तिरासी पॉइंट सात नौ परसेंट का। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो तीन साल में बयालीस पॉइंट आठ चार परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में तीस पॉइंट नौ चार परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो इनका एनुअल रिटर्न है तेरह पॉइंट छः एक परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ इन्वेस्ट करते तो फिर आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। बहुत सारे इन्वेस्टर का कहना रहता है कि क्या हम इस म्यूचुअल फंड के अंदर तीन साल ही या फिर पाँच साल ही इन्वेस्ट कर सकते हैं, हमें ज़्यादा दिन करना है तो क्या हम कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन पे जो डाटा दिख रहा है वो पाँच साल का ही डाटा दिख रहा है। तो देखिए ये जो डाटा है ये इनका रिटर्न का डाटा है। आप इनके अंदर पाँच साल से भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जितनी आपकी मर्जी, और जब तक ये म्यूचुअल फंड जो है बंद ना हो जाए तब तक आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इनकी एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है सैंतीस रुपया बयालीस पैसा। रेटिंग की बात करें तो इसको किसी प्रकार का रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है छियालीस सौ एक करोड़ का। अब हम लोग बात करते हैं इसके रिटर्न कैलकुलेटर पे कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और मैं यहीं पे बात करूंगा कि अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करते तो आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया है, स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो फिर आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा।
अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता है साठ हज़ार, आपको मिलता छिहत्तर हज़ार सात सौ पंचानवे रुपया, यानी एक साल में एसआईपी के थ्रू करीब आपको अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता तीन लाख चौंसठ हज़ार चार सौ बासठ रुपया, यानी तीन साल में आपको एसआईपी के थ्रू एक सौ दो परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर बात करें पाँच साल का तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता आठ लाख नौ हज़ार चार सौ उनहत्तर रुपया, यानी कि पाँच साल में आपको एसआईपी के थ्रू करीब एक सौ सत्तर परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। अब अगर बात करें इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपए का लमसम करते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख तिरासी हजार सात सौ नब्बे रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख इक्यानवे हजार चार सौ चालीस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख चौरासी हजार नौ सौ बारह रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 26 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है State Bank of India financial क्षेत्र, GAIL India Limited energy, Power Grid Corporation of India Limited energy, NTPC Limited energy, Bharat Electronic Limited capital goods, Coal India Limited energy, Life Insurance Corporation of India insurance, Petronet LNG Limited energy, General Insurance Corporation of India insurance, SBI Life Insurance Company Limited insurance के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे है इक्यानवे परसेंट और कैश पे है नौ परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन को अगर देखिए तो एनर्जी पे है बयालीस पॉइंट दो, फाइनेंशियल पे तेईस पॉइंट आठ, इंश्योरेंस पे दस पॉइंट पाँच, कैपिटल गुड्स दस पॉइंट एक, मेटल एंड माइनिंग नौ पॉइंट दो और अदर्स है चार पॉइंट तीन परसेंट। यानी कि अगर आप S B I P S U equity fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। और एक चीज़ यहाँ पे आपको समझना है कि S B I P S U equity fund को आगे कौन ले जा सकता है, इसकी स्टॉक होल्डिंग। और स्टॉक होल्डिंग में अगर इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की बात करें तो एनर्जी सेक्टर आज के डेट में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, फाइनेंशियल, मेटल एंड माइनिंग, ये तीन सेक्टर जो है आज के डेट में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और इनकी मेजर जो इक्विटी सेक्टर एलोकेशन है इन्हीं तीन पे है। तो यहाँ से देखेंगे तो अगर इन्वेस्टमेंट का क्राइटेरिया देखें तो 50% ये पास हो चुका है कि हम लोग इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट का, लेकिन 50% हम लोग और देखेंगे रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर, अगर वो वहाँ पे अच्छा परफॉर्म करेगा तो फिर हम लोग इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे। इनकी एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो 14.58 और पीबी रेशियो 2.62।
अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम फर्स्ट टाइम पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप सेकंड टाइम भी इसके अंदर लमसम करना चाहते हैं तो एक हज़ार रुपये से कर सकते हैं। अगर आप इसके अंदर एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो मिनिमम एसआईपी अमाउंट आपको पाँच सौ रुपये का करना होगा। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं S B I P S U equity fund का फंड रिटर्न, जो कि है एक साल में तिरासी पॉइंट आठ, तीन साल में बयालीस पॉइंट आठ, पाँच साल में तीस पॉइंट नौ और एनुअल है तेरह पॉइंट छः का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है, यानी कि इक्विटी सेलेक्ट्रिकल या फिर थीमेटिक कैटेगरी का म्यूचुअल फंड का, एक साल में नब्बे पॉइंट चार, तीन साल में चौवालीस पॉइंट आठ, पाँच साल में बत्तीस पॉइंट सात का है। और रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखेंगे तो ये म्यूचुअल फंड हमेशा टॉप फाइव के अंदर ही अपना जगह बनाया है। तो अगर आप एक पीएसयू म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो 0.72% का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 30 दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 0.50% का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है 0.005%। टैक्स इम्प्लानेशन की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको 20% का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में 1,25,000 का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको 20% टैक्स देना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना है। तो ये जो टैक्स पेमेंट है ये आप कैसे करेंगे? ये जब आप पैसा निकालेंगे, ऐसा नहीं है कि जो आपका रिटर्न दिख रहा है उससे पैसा आपको काट करके मिलेगा। आप जब भी इससे पैसा निकालेंगे तो आपका पैसा कंप्लीट पैसा निकलेगा, लेकिन ये जो टैक्स आपको पेमेंट करना है, आप जब आईटीआर फाइल करेंगे तब आपको इसको मेंशन करके वहां पे टैक्स पेमेंट करना है कि आपका कितना रिटर्न मिला है। अगर कोई इन्वेस्टर एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालता है और एक साल में 1,25,000 का रिटर्न नहीं बनता है तो फिर उनको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट नहीं करना होगा। इनकी fund house and investment objects की अगर बात करें तो SBI mutual fund total assets पे इंडिया पे नंबर एक पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है दस लाख सैंतीस हजार नौ सौ करोड़ का। SBI PSU direct plan growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है sbi mutual fund की तरफ से। रिचार्ड डिसूजा अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है दस लाख सैंतीस हजार नौ सौ करोड़ का और लेटेस्ट में भी है सैंतीस रुपया बयालीस पैसा।
SBI PSU direct plan growth ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीस दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 0.50 परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है BSE PSU total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया S B I P S U equity fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।